Hello friends, welcome back to the F I Y car drive. तो दोस्तों, जैसा कि आप सबने टाइटल में देखा होगा, आज हम बात करने वाले हैं Tata Punch के बारे में। Tata Punch की पांच ऐसी बातों के बारे में जो कि हमें पर्सनली जो है थोड़ा निराश कर देती है। और अगर आप भी Tata Punch खरीदने वाले हैं या ख़रीदने का प्लान कर रहे हैं तो ये वीडियो जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से और पूरा देखें। तो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि हम कोई इस वीडियो में Tata Punch की बुराई नहीं करने वाले हैं और Tata Punch की कुछ ऐसी बातें बताने वाले हैं जो कि हमें पर्सनली पसंद नहीं आई, क्योंकि Tata Punch की फ़ैन फॉलोइंग काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा लोग जो है Tata Punch को पसंद करते हैं और क्यों ना पसंद करें, क्योंकि ये गाड़ी है ही इतनी खास। इस गाड़ी की काफ़ी अच्छी जो खास बात है, जैसे कि फाइव स्टार सेफ्टी रेटेड है, जो कि हमें काफ़ी महंगी गाड़ियों में ये सेफ्टी रेटिंग मिलती है और हमें यहाँ साढ़े पाँच लाख में देखने को मिल रही है। तो टाटा की जो फ़ैन फॉलोइंग है Tata Punch की, वो काफ़ी ज़्यादा है और उस फ़ैन फॉलोइंग में मैं, मैं भी एक फ़ैन हूँ, जिसकी वजह से मैंने ये गाड़ी बुक कराई है। और इस गाड़ी को बुक कराने से पहले मैंने काफ़ी बार जो है इस गाड़ी की टेस्ट ड्राइव ली है, जिसके बाद मुझे जो फील हुआ, जो मुझे इसमें पांच ऐसी बातें लगी जो कि शायद नहीं होनी चाहिए थी, वो मैं आप सबसे शेयर करने वाला हूँ। तो आप सबसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो में कही गई बातों को दिल पे ना लें, क्योंकि काफ़ी लोग जो है कमेंट करने लग जाते हैं कि आपको साढ़े पाँच लाख में और क्या मिलेगा, ये कमी कैसे निकाल दी। तो हर प्रोडक्ट में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमी जो है कई बार रह जाती है और इस वीडियो में जो बातें बताने वाला हूँ, हो सकता है कि वो शायद किसी लिए किसी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। तो ऐसे कमेंट्स आपसे रिक्वेस्ट है कि बिल्कुल भी ना करें और वीडियो की में कही गई बातों को दिल पे ना लें, क्योंकि मैं भी Tata Punch pure का ओनर हूँ। मेरी गाड़ी जो जल्दी आने वाली है नेक्स्ट वीक और आप सबसे उसका एक्सपीरियंस भी शेयर करूँगा। लेकिन तब तक हम ये वीडियो स्टार्ट करते हैं और आप सबसे शेयर करते हैं पाँच इंपॉर्टेंट बातें। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पॉइंट से। तो दोस्तों, Tata Punch की जो सबसे पहली बात जो हमें निराश कर देती है वो ये कि इस गाड़ी को हमने हाईवे पे भी चलाया, इस गाड़ी को हमने लोकल भी चलाया। तो जब हमने इस गाड़ी को सिटी में चलाया तो हमें ऐसा कुछ भी महसूस नहीं हुआ, लेकिन जब हमने इस गाड़ी को हाईवे पे ड्राइव किया, सेवेंटी एटी स्पीड पे हमने ड्राइव किया, तो इस गाड़ी में हमें जो रोड साइड नॉइस है, टायर साइड टायर से जो नॉइस आती है, वो हमें थोड़ी ज़्यादा लगी as compare to other cars. हमने जो इस सेगमेंट में बाकी गाड़ियाँ भी चलाई हैं, या टाटा की ही बात करें हम, अल्ट्रोज़ की, टियागो की, नेक्सोन की, तो उसमें हमें ऐसा कुछ भी फील नहीं हुआ, काफ़ी इग्नोरेबल थी जो रोड साइड नॉइस थी। लेकिन यहाँ Tata Punch की अगर हम बात करें तो Tata Punch में हमें जो रोड साइड नॉइस है वो थोड़ा फील हुआ as compare to other Tata cars and other cars of other brands. तो अगर आप भी पीसफुल ड्राइव का अनुभव अच्छा मानते हैं, आपको गाड़ी में जो है बिल्कुल जो शोर बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, काफ़ी पीसफुल ड्राइव अच्छा लगता है आपको, तो आप इस गाड़ी में आपको थोड़ी जो है रोड साइड नॉइज़ दिखने वाली है। तो इसको दूर करने के लिए आप जो है, अगर आप Tata Punch खरीदना चाहते हैं तो इसको दूर करने के लिए आप जो है डैम्पिंग शीट्स जो है गाड़ी में लगवा सकते हैं, जिसकी कॉस्टिंग जो है three thousand to four thousand के आसपास आ जाती है। तो आप जो है डैम्पिंग शीट्स लगवा के एट्टी परसेंट तक ये नॉइज़ को कम कर सकते हैं।
तो चलिए बात कर लेते हैं अगली कमी के बारे में, अगले पॉइंट के बारे में। तो दोस्तों, Tata Punch में हमें काफ़ी अच्छा स्पेस मिल जाता है, सीटिंग कंफर्ट अच्छा देखने को मिल जाता है। फ्रंट सीट की बात करें, रियर सीट्स की बात करें, थाई सपोर्ट जो है काफ़ी अच्छा मिल जाता है। लेकिन अगर हम बात करें रियर सीट की, तो रियर सीट की जो बैक साइड सपोर्ट है, जो बैक साइड इंक्लाइंड एंगल है, वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा हमें यहाँ पे कमी देखने को मिलती है, जो कि टाटा की अगर हम बाकी गाड़ियों की बात करें, नेक्सोन की बात करें, तो उसमें हमें जो इंक्लाइंड एंगल जो थोड़ा अच्छा देखने को मिल जाता है, जो आपका जो रियर कमर का जो कंफर्ट है वो अच्छा देखने को मिल जाता है। लेकिन यहाँ अगर हम Tata Punch की बात करें तो बूट स्पेस को बढ़ाने के चक्कर में यहाँ पे जो इंक्लाइंड एंगल है वो थोड़ा कम देखने को मिलता है, जिसकी वजह से अगर आप तीन लोगों के साथ लॉन्ग ड्राइव करते हैं इस गाड़ी में तो यहाँ पे थोड़ी थकावट जो है आपको देखने को मिल सकती है as compare to other Tata cars, जैसे कि नेक्सोन की अगर हम बात करें या फिर अगर हम अल्ट्रोज़ की बात करें तो। तो यहाँ पे अगर आप की जो लॉन्ग ड्राइव है वो ज़्यादा रहती है फैमिली के साथ, तो थोड़ा सा आपको ये कमी जो है महसूस हो सकती है। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट और सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हमारा चैनल बिल्कुल नया है और ऐसे ही हम आपके लिए अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाते रहेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। सिर्फ एक सेकंड लगना आपको चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करने में, और हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे ये भी कहना चाहूँगा कि आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये दो जो कमियां हैं, रोड साइड नॉइज़ और जो इंक्लाइंड एंगल वाली बात जो हमने बताई है, वो आपको भी ये फील हुआ Tata Punch में या फिर नहीं एज ए ओनर, तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अगले पॉइंट की अगर हम बात करें तो दोस्तों, काफ़ी लोग जो है यहाँ पे अच्छी पावर वाली गाड़ी, फन टू ड्राइव गाड़ी चलाना पसंद करते हैं। काफ़ी ज़्यादा लोगों को जो है पावर गाड़ी में अच्छी चाहिए होती है, तो ऐसे लोगों के लिए Tata Punch यहाँ पे थोड़ा सा निराश कर देते हैं, क्योंकि Tata Punch में हमें डिसेंट पावर तो देखने को मिल जाती है, लेकिन अगर हम बात करें एक अच्छी, जैसे टर्बो में, टर्बो इंजन में हमें पावर देखने को मिल जाती है, या फिर अगर हम बात करें आ, बाकी डीजल गाड़ियों जैसी पावर हमें यहाँ पे देखने को नहीं मिलती। तो अगर आप भी जो है ज़्यादा पावर वाली या फन टू ड्राइव गाड़ी पसंद करते हैं तो यहाँ आपके लिए Tata Punch है थोड़ा सा निराश कर देती है। चलिए बात कर लेते हैं अगले इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। तो दोस्तों, Tata Punch के जो अपर वेरिएंट्स है वो हमें यहाँ थोड़े से प्राइसी लगे। अगर हम बात करें Tata Punch के टॉप एंड वेरिएंट्स की, तो टॉप एंड वेरिएंट्स के मुकाबले में हमें जो टाटा नेक्सोन है उसका X M S variant sunroof के साथ काफ़ी अच्छे फीचर्स के साथ मिल जाता है। इसके अलावा अगर हम लोअर वेरिएंट्स की भी बात करें तो जैसे कि एडवेंचर है या फिर एडवेंचर प्लस रिदम है, तो उनका जो प्राइस है वो भी एक लाख के करीब जो ज़्यादा एक लाख साठ हज़ार के आसपास है as compare to Tata Punch Pure. तो लेकिन फ़ीचर्स के मुकाबले में उतने ज़्यादा हमें फ़ीचर्स देखने को नहीं मिलते Tata Punch एडवेंचर में as compare to Tata Punch Pure. तो ये भी एक बड़ा कारण है जिसकी वजह से हमने Tata Punch का प्योर वेरिएंट बुक किया है। और अगर हम बात करें, आप सारे जो है Tata Punch एडवेंचर के फीचर्स जो है लगवा सकते हैं, जैसे कि जो रियर पावर, जो रियर विंडोज़ है वो हमें Tata Punch pure में देखने को नहीं मिलती, हमें मैनुअल विंडोज़ देखने को मिलती है। लेकिन 99% लोगों को नहीं पता होता कि ये जो विंडोज़ है आप सिर्फ पीछे वाली दोनों विंडोज़ जो है 6000 में इसे पावर में कन्वर्ट करवा सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा जो है आपको शॉप्स मिल जाती है जो कि ये काम करती है। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉन्टैक्ट भी मिल जाएगा। तो सिक्स थाउजेंड में आप ये पावर विंडोज़ में कन्वर्ट करवा सकते हैं। इसके अलावा आप स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल या फिर अगर हम बात करें इंफोटेनमेंट सिस्टम की, तो ये सारे फीचर्स जो आप बड़े ही ईजिली ट्वेंटी थाउजेंड के अप्रोक्स में लगवा सकते हैं। और इसके अलावा काफ़ी ज़्यादा लोगों को ये भी नहीं पता होता कि जो Tata Punch एडवेंचर और Tata Punch pure है उसमें जो आरसी चार्जेस का जो डिफरेंस है, Tata Punch pure में जो आरसी के चार्जेस है वो अराउंड ट्वेंटी एट या ट्वेंटी सेवन थाउजेंड है और Tata Punch एडवेंचर की बात करें तो उसमें जो आरसी चार्जेस है वो फिफ्टी फाइव थाउजेंड के अराउंड है। तो दोनों में जो आरसी चार्जेस में जो डिफरेंस है वो अराउंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का है और जो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है वो सीधा रोड टैक्स में चले जाने, आपको उसका कुछ भी नहीं मिलने वाला है। क्योंकि ऐसा होता है कि जो गाड़ी का जो प्राइस है वो सिक्स लैक्स से बिलो है तो वहाँ पे टैक्स जो है कम लगता है, फोर परसेंट लगता है। और गाड़ी का जो प्राइस है जैसे एडवेंचर का वो सिक्स लाख अबव है तो वहाँ पे जो टैक्स है रोड टैक्स वो सिक्स परसेंट लगता है। तो यहाँ भी आपको डिफरेंस आ जाता है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा लोगों को ये पता नहीं चलता। और जो यहाँ पे करीब करीब एक लाख से एक लाख साठ हज़ार का डिफरेंस आ जाता है पंच प्योर में और एडवेंचर में, लेकिन ज़्यादा फीचर्स हमें देखने को नहीं मिलते। तो ऐसे केस में आपके लिए पंच थोड़ा प्योर जो है बेनिफिशियल है और यहाँ पे बाकी के जो वेरिएंट्स हैं हमें थोड़े ज़्यादा प्राइस ही लगते हैं। बाकी प्राइस को लेके आपकी क्या राय है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बढ़ लेते हैं हमारे आखिरी पॉइंट की तरफ। तो दोस्तों टाटा पंच में जो हमें माइलेज देखने को मिलती है, वैसे तो हमें काफ़ी अच्छी माइलेज देखने को मिल जाती है, 18 प्लस की माइलेज जो है कंपनी रिकमेंड करती है। और अगर आप ये गाड़ी हाईवे पे चलाते हैं 80 टू 90 स्पीड के साथ, तो हमें भी ये गाड़ी ने जो है 18 प्लस की माइलेज दिया। और मैं आपसे दावे से कह सकता हूँ कि ये गाड़ी जो आपको अराउंड 19 टू 20 की माइलेज जो है बड़े ही ईजिली दे देगी अगर आप 80 की स्पीड जो है मेंटेन करते हैं हाईवे पे। लेकिन यहाँ अगर हम बात करें सिटी में, तो सिटी में ये गाड़ी की जो माइलेज है वो अराउंड ट्वेल्व टू फोर्टीन रहती है, टेन पे भी चली जाती है अगर आपकी सिटी में जो ट्रैफिक है वो ज़्यादा है। तो यहाँ पे जो माइलेज है सिटी के केस में आपको थोड़ा सा कम देखने को मिल सकता है इस गाड़ी के साथ, अगर आप सिटी के लिए ये गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो। दोस्तों ये थे पांच ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि हमें जो है Tata Punch में ऐसा लगता है कि थोड़े और इम्प्रूव हो सकते थे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। So thank you guys for watching this video.